बाजपा साफ हो जे बिना चुना हुए लड़े आर जी जी मोधी जी आएंगे खुलम खुला आएंगे शपा तो लगतार उसका विरोध कर रही है जिसके गुरू डेल लक्स चुना वा रहे है उसके चेला का क्या होगा गाजी पुरवाले उसका कोई पता लोग बहुत कुछ क्याते हैं और सुने होंगे आप भी सुने होंगे कि मीडिया गोदी मीडिया बिग चुकी है तो भाई परचार सर्चार तो भाई जिसका पैसा उसको परचार सर्चार किया जा रहा है कि मसकार इस वक्त हमारी पस्तिति उत्तर परदेश के गाजीपूर के छेत्र में और अभी मैं गाजीपूर के पीजी कालेश के साइड यहां पर मौजूद हूं सामने की तरफ आप लोगों को दिख रहा होगा और आज जो है कि हम 2024 लोग सवा एलेक्शन को लेकर बातचीत करेंगे हमारे बीच में तमाम युवा लोग मौजूद हैं कुछ उनसे भी बातचीत करेंगे पीछे की साइडे बार दिखा दी जाईगे हम कुछ लोगों से बा पाहल चलरा रहा भाजपा साफ हो जेए चुन वालध जी आरजी आजड क्या बात करेंगे भाजपा लगतार 402то यह बताई आप भाजपा प्यारोप लगा रहे हैं भाजपा जोगी तमाम युवाओं रोजगार दे रहे हैं हर साल के रहे हैं कि दो करोड करोड कहां गई आपनी घर में नहीं दे रहे हैं किसको दिए बताई आप अगर मैं बाद कुछ नोज गड़ बंदन की तो सपा और बसपा का गड़ बंदन था तो और ज्यादा हो सकता है लेकिन इस बार तो सपा और कांग्रेस का गड़बंदा नहीं और एक दम साफ कीलियर सपा जीतेगे अग्दम पूरा उमीद का जीत चुकी है कितना उटों से दू लख पार अचा मैलाओं के लिए अगर बात करें तो ज्यादा तर वह लगपती दीदी सरकार लगता हुए तुमाम योजनाई निकाल रही है सरकार के लिए देखे कहने के लिए तो लोग बहुत कुछ कुछ बह आते हैं और सुने के लिए गोदी मीडिया बिग चुकी है तो भाई परचार सर्चार तो भाई जिसका पैसा उसको परचार ससर किया जा रहा है बट हमको ऐसा लग रहा है कि ऐसा कुछ कुछ भी नहीं है काने के लिए कुछ भी हो जाए चुनाव का महौल तगड़ा है मानते हैं लेकिन रिजल्ट आने के बाद अब की बार सरकार बदलने चाहिए लोगों समबाचीत करते हैं क्या नाम बताइए मेरा नाम रभीकान त्यादो रभी है मैं पूरो चाहते संग महमं रिजी संसका अब जालन साडी चुनाव जितेंगे लेकिन अगर हम आप आप अशाल हमाहें सेय सबक्राइड़ ने चला recordedसा में बस पाव और का गड़बंदन था तो इस बार हम बात करें तो सपा और का काश्ट का गड़बंदन को पुरवाले बोल रहे हैं कि जिसके गुरू डेल लक्स से चुनावा रहे हैं उसके चेला का क्या होगा गाजी पुरवाले उसका कोई पता नहीं है यह बताइए जो अभी प्रिजेंट टाइम के ब्यस्पी के जो परत्यासी हैं डाक्टर उमेज सिंग जी वो लगतार आरोप बढ़ा रहे हिं कि एक तरफ माफिया एक तरफ नखल माभिया तो उस पर क्या आपका विचार है कर आता तो उसके समर्थन में कोई नहीं यह बहुत माट्रियाह mendasan धाने माफिए Dan। बस्पा वाले बोल रहे हैं और बाकी आम जनता गरीब दुखिया पुरा मसिया बोल रही है अगर हम यह दूसरी साइड के बात करें भाजपा का तो उसका क्या उमीद लग रहा है देखिये उनका कोई गिंती नहीं रहेगी आप तो इसे पुरा सपा का पुरा एदम तॉलिया भी पहने हुए हैं मैं खंदानी समाजवादी हूं आ रहा हूंगा देखिये बाजपे वाले जूट बोलते हैं और सौमे असी परसें जुट्थे बोलते हैं सबके खाते में दद्दस लाक रुपिया भेजने वाले थे आज तो दद्दस लाक रुपिया गई पंद्र प्र पड़िये और यही अगर हम बात करें तो कांग्रेस का यहां पर जैसा गड़ बहुत कम बाना जाता है तो क्या चांस लग रहा है इस बार सपा और कांग्रेस का अगड़ बंद हैं तो उससे कुछ प्रभाव पड़ेगा कि नहीं लोग सब चुनाव पर देखिये कांग्रे पर चुनाव अर्मेसा जीती थी और राती थी चलिए बाकी दोस्तों अभी हम गाजीपूर से लोग सभा को लेकर बातचीत कर रहे थे हमारे साथ एक भाईयाजी मौजूद है कोई शमस्या जी बताई नाम भाजपा है तो भाजपाई रहेंगे अच्छा क्या नाम है आपक खिलाम मुजा का सबातार को उसका बीरोध कर रही है यह शकुला एक करेंगे जसा जो सरकारी नोकरी वाले को धास हजार बात्रइला तो तो नहीं दिखाई दे रहा है रोट बन रहे हैं तो नहीं दिखाई दे रहा पूल बन रहा, वो नहीं दिखाई दे रहा, वो सब को पास खेती है, तो अपना काम करके वो तो खा लेते हैं खेत से, अज इसके पास नहीं है कुछ भी, वो तो पांच किलो का तसा हा रहा है नौदी कहते कि मैं हर साल दो करो नोकरिया दूंगा, खाते में पंदर पंदर ला किया गया है, कई लोग करें कि उनको तो मैं जानता ही नहीं, जानने वाले जो उनके खिलाफ हैं, वहीं न करेंगे, सब लोग थोड़ी करेंगे, हम थोड़ी करेंगे, बसपा के प्रतियासी हैं, इस टाइम डाक्टर रुमेश सिंग जी वो लगतार और आरोप लगा रहे ह और नखल माफिया, तो उस पर आप क्या करेंगे, माफिया को हम इतना घुमने फिलने वाले नहीं है, हम तो भर की आवरत हैं, घरी में कर जानेंगे, और जो समाज में देख रहे हैं, वह हकीकत हैं, और इनको जो नखल माफिया का जौरोप लग रहा है, भाजपा पर हम क्य यहां पर हम कुछ युवाओं से बात किये युवा जो एक ही बोल नहीं रहें बड़ी दूर से पहले भाग जा रहें लेकिन चलिए कोई बात नहीं कुछ लोग भी हम मिलते हैं किसे और विड़ों के साथ तब तक के लिए जाइंद जाइंद जाइंद